Hello friends, अब हम देखते हैं यहाँ पर कि Upstox में कैसे म्यूचुअल फंड का ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं अपने अकाउंट से आज आपको लाइव डेमो दे रहा हूँ यहाँ पर। तो आप अपने अकाउंट में लॉगिन करने के बाद में आपको यहाँ पर डिस्कवर पर क्लिक करना है। डिस्कवर में म्यूचुअल फंड्स के अंदर आप लोग क्लिक करोगे एक्सप्लोर फंड्स के ऊपर। तो एक्सप्लोर फंड्स के ऊपर जाने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे फंड्स दिखाई देंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो मैंने अपने लिए फंड सिलेक्ट किया है वो एक लार्ज कैप फंड है, क्योंकि मार्केट में जो अभी करेक्शन आई है तो ये लार्ज कैप के जो स्टॉक्स हैं ये काफ़ी डाउन पर आ गए होंगे, तो इनका एनएवी भी काफ़ी डाउन हो गया होगा इस। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर आप देखोगे कि इसमें जो एक्सपेंस रेशियो है वो पॉइंट फाइव वन परसेंट है और इस फंड का नाम है Mirae Asset large cap direct plan. अब डायरेक्ट प्लान के अंदर क्या होता है कि जो आपके जो गेन्स होते हैं वो इन्वेस्ट हो जाते हैं, री इन्वेस्ट हो जाते हैं। तो एक ये ग्रोथ प्लान होता है जिसमें आपको रेगुलर डिविडेंड्स नहीं मिलते, करेक्ट। तो अब देखो यहाँ पर कि इसके अंदर आप देख सकते हो कि इस फंड की परफॉर्मेंस क्या रही है लास्ट वन ईयर की, लास्ट थ्री इयर्स की, लास्ट फाइव इयर्स की। और फिर इसके अंदर आप जाके ये भी देख सकते हो कि इस फंड के अंदर जो फंड मैनेजर कौन है, फंड की डिटेल्स आपको पता चलेंगी कि ये फंड कब स्टार्ट हुआ, मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितनी है, इसमें एक्सपेंस रेशियो कितना है। तो एक्सपेंस रेशियो जितना कम से कम हो वो बेटर रहता है। फिर आपको इसके फंड के जो पोर्टफोलियो फंड है उसके अंदर कौन-कौन से स्टॉक्स हैं, क्या परसेंटेज होल्डिंग है, वो भी यहाँ पर पता चलती है कि आप सेक्टर वाइज देख सकते हो कि ये स्टॉक जो है वो, ये फंड जो है वो बैंकिंग सेक्टर के ऊपर है, जिसमें 25.92% जो है वो बैंक्स में इन्वेस्टेड है। IT sector में 17.56 है। साथ ही आप इसके अंदर जाके उनकी होल्डिंग देख सकते हैं कि बैंकिंग और IT stocks इनके पास कौन-कौन सी कंपनीज के इसमें चल रहे हैं। तो ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आपको इसमें फंड मैनेजर भी पता चल जाएगा कि कौन फंड मैनेजर है, उनका एक्सपीरियंस क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है। तो सारी डिटेल्स यहाँ पर होती हैं। तो ये सब देखने के बाद अब हम लोग इसमें इन्वेस्ट करने वाले हैं। तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन है कि या तो आप एक सिप शुरू कर सकते हैं, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, या तो आप लमसम इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं यहाँ पर लमसम इन्वेस्टमेंट करूँगा। 25,000 का मेरा अमाउंट है, तो आपके फंड में बैलेंस होना चाहिए आपके इस अकाउंट के अंदर। तो मैंने यहाँ पर ऑर्डर प्लेस कर दिया है और यहाँ पे हम प्लेस ऑर्डर पे क्लिक करेंगे। प्लेस ऑर्डर क्लिक करने के बाद यहाँ पर वन टाइम इन्वेस्टमेंट डन, आपको ऊपर यहाँ पर और नोटिफिकेशन आ जाएगा और आपका अमाउंट जो है यहाँ पर इन्वेस्ट हो जाएगा। और आपको जो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर आपको इसके अंदर यूनिट्स अलॉट हो जाएंगे, जिसकी आपको ईमेल भी आ जाएगी और साथ में आपको इस ऐप के अंदर नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। Thank you so much for watching and have a nice day.